हलो दोस्तों नमशकार सत्ष्रिया काल आज एसे रोग के बारे में जानकारी जिसके कारणों में वाद, पित, कफ, रुदिर, मेद, मूत्र और आंथ इन बेदों से साथ परकार से इस रोग के कारण बनते हैं इसकी वज़ा से ये होता है हाइड्रोसिल, अंड कोश में पानी बर जाना, अंड वरीदी जिसको बोला जाता है, दोस्तों इसकी वज़ा से जो रोगी है मरदाना ताकत हो देता है, मरदाना ताकत में कमी आ जाती है इस रोग को ठीक करने के लिए आयरवेद शक्षम है, इसका एक मैं ग्रेलू अबाई आपको बताऊंगा जो कि आप असानी से कर सकते हैं, आपने इंदराइन की जड़ लेनी है, उसको कूट पीस कर कपड़ शान पॉडर कर लेना है, 500 mg के कैपसूल आपने बर के रख लेनी हैं, सुबे दपैर शाम एक एक कैपसूल लेना है, गाए के दूद के साथ, उसमें दो चमच आपने अरेंट का तेर डालना है, केस्टर ओयल जिसको बोला जाता है, तो उस दूद के साथ अपने ये कैपसूल लेने है, दस दिन से बीस दिन के अंदर आपका जो हाइड्रोस है, अंड कोश वरीदी है, अंड कोश में सूजन है, हर तरह का, हर परकार का किसी भी कारण से जो अंड वरीदी हुआ है, वो बिल्कुल ठीक हो जाता है, और आदमी इस रोग से शुटकारा पा लेता है, दोस्तो आप भी इसको अजमाएं और लाब लें, अपने दोस्तों क कैसे लेगी, लाइक, शेर, कमेंट करके जरूर बताएं, तो दोस्तों, इस रोग का मैं शासरी जोग भी बताऊंगा, उसके हमने अलग वीडियो बनाई हुई है, कि रप्या जादा जाने कारी के लिए आप वो वीडियो भी देख लें, थैंक यू.